Carbide end mill two flute end mill जो कि लकड़ी के लिए, एल्युमिनियम के लिए, सॉफ्ट मटेरियल के लिए यूज़ होता है, क्योंकि इसकी कोर स्ट्रेंथ कम होती है और इसमें ज़्यादा कट लिया जा सकता है, इसलिए टू फ्लूट का एंड मिल अधिकतर लकड़ी, राउटर, एमडीएफ बोर्ड के लिए यूज़ होता है। ये थ्री फ्लूट का एंड मिल है जो कि नॉन फेरस मेटल के लिए इस्तेमाल होता है। ये डीएलसी कोटिंग है, diamond like coating. Three flute का एंड मिल इस्तेमाल करने के पीछे मुख्यतः ये कारण होता है कि थ्री फ्लूट का एंड मिल की कोर स्ट्रेंथ टू फ्लूट के मुकाबले ज़्यादा होती है और वो स्टिकी मटेरियल के ऊपर भी अच्छा काम करता है और बड़ा कोर होने के कारण चिप इवैक्यूएशन अच्छी होती है। बट स्टील पर भी कार्बाइड को, किसी भी कार्बाइड को स्टील पर आप यूज़ कर सकते हैं, उससे उसकी फीड पैरामीटर्स चेंज करने होते हैं। जैसे कि ये फोर फ्लूट का एंड मिल है, 35 डिग्री हेलिक्स एंगल 55 एचआरसी में, और ये mainly steel, stainless steel, cast iron, stainless steel के सभी ग्रेड्स पर इस्तेमाल होता है और फिनिशिंग के लिए यूज़ होता है। ज़्यादा फ्लूट होने का मतलब ये हम ज़्यादा फीड दे सकते हैं और उसकी कोर स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है। जितने ज़्यादा फ्लूट होंगे उसके हेलिक्स एंगल उतना कम होगा, जिससे कि उसके अंदर स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। ये भी कार्बाइड एंड मिल ये एक रफिंग कटर की तरह भी इस्तेमाल होते हैं। जैसे ये कटर जो है, इसमें छोटे-छोटे जो दांत लगे हुए हैं, ये एक रफिंग कटर है जो कि किसी होल के अंदर जहाँ पर चिप इवैक्यूएशन में थोड़ा इशू आ रहा हो वहाँ इस्तेमाल किया जाता है। और इसे फाइनल कट करने से पहले आप एक रफिंग कटर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आप फाइनल फिनिशिंग कट लगा सकते हैं। मेनली जो इसका इस्तेमाल होता है वो होल के अंदर जहाँ पर चिप का इवैक्यूएशन का इशू है वहाँ इस्तेमाल किया जाता है इसको। मैं आपको इसमें और भी कई प्रकार के एंड मिल हैं, जिसमें ये carbide end mill corner radius है। आप देखिए इसे ध्यान से, इसका जो कॉर्नर है वहाँ पे इसमें हल्का सा रेडियस है। ये point five, one M M, one point five M M, two M M radius corner पे होता है। मेनली हैवी कट के लिए होता है। एंड सेकंड जॉब की रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर कॉर्नर में आपको रेडियस की रिक्वायरमेंट है, आपको 90 डिग्री प्रोफाइल के अंदर आप शोल्डर मिलिंग कर रहे हैं, स्लोटिंग कर रहे हैं और कोने पे आपको हल्का सा एक रेडियस का रिक्वायरमेंट है डाई में या कंपोनेंट के अंदर, तो वहाँ ये रेडियस एंड मिल आप यूज़ कर सकते हैं। और हैवी कट यूज़ करने के लिए भी रेडियस एंड मिल काम आता है, जहाँ पे आपको कट, डेप्थ ऑफ कट ज़्यादा लेना है तो वो झटका नहीं लेगा। उसी तरीके से हमारे पास बॉल नोज होते हैं जो कि दो फ्लूट और फोर फ्लूट में होते हैं। देखिए ये दो फ्लूट का बॉल नोज है, नॉर्मली दो फ्लूट का बॉल नोज़ आप किसी भी मेटल के ऊपर चला सकते हैं। नॉन कोटेड नॉन फेरस के लिए यूज़ होता है और जो कोटेड एंड मिल होता है वो steel, stainless steel, cast iron, hard alloy, यही दो फ्लूट का एंड मिल अगर sixty five H R C में होगा तो आप हार्ड अलॉय पे यूज़ कर सकते हैं। ये फोर फ्लूट का एंड मिल है। बेटर फिनिशिंग के लिए, हायर फीड रेट के लिए फोर फ्लूट का बॉल नोज यूज़ होता है। बट यूसेज का प्रोफाइल सेम होती है, बट जस्ट बहुत कम लोग ही फोर फ्लूट का इस्तेमाल करते हैं। तो यह है हमारे इस तरह के कार्बन एंड मिल बॉल नोज की सीरीज़ है जो आप Jaibros dot com से ख़रीद सकते हैं। Jaibros dot com पर सारे तरह के एंड मिल अवेलेबल हैं, आप जाइए और चेक कीजिए। Thank you.